नमस्कार सभी को, आपके अपने चैनल computer4quant के अंदर एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं rajesh badariya और आज आपके सामने उपस्थित हूं लेकर हमारे most expected question की सीरीज़ जो हम कर रहे हैं rajasthan set exam 2023 के लिए, rajasthan set 2023 के लिए computer science सब्जेक्ट के अंदर। ओके, तो क्रैश कोर्स मैंने करा दिया है, उसका जो लिंक है प्लेलिस्ट के अंदर अवेलेबल है। उसके बाद हम important question की सीरीज़ कर रहे हैं, तो मैं आपके साथ तैयार हूँ बिल्कुल मेहनत करने के लिए, तो आपको भी मेरे साथ तैयार रहना है। ओके, तो उन क्वेश्चंस को ज़रूर करना है, वेरी important question है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के पेपर, पेपर पैटर्न के ऊपर आधार पर मैंने इन सभी को लिया है, सेलेक्ट किया है और रिपीटेडली इस तरह के क्वेश्चन हमें देखने को मिलते हैं UGC NET के अंदर भी और सेट के अंदर भी। ठीक है, तो Computer Network के तीन जो वीडियोस हैं मैंने बना दिए हैं। आज हम DBMS सब्जेक्ट देखने वाले हैं। उससे पहले आपके लिए छोटी सी इन्फॉर्मेशन है कि टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल है आप सभी के लिए, टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल है टेक्निकल पार्ट सेकंड के लिए। ओके, और जो आपको computer4quant ऐप डाउनलोड करनी है, वहाँ पे आपको क्वेश्चंस भी मिलेंगे और डिटेल के अंदर सॉल्यूशंस भी मिल रहे हैं। तो जितनी आप प्रैक्टिस करोगे उतना आपका फायदा होगा। इसी के अलावा एक और टेस्ट सीरीज अवेलेबल है जिसके अंदर पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड दोनों एक साथ अवेलेबल, पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड वो भी आपको अवेलेबल है। ठीक है, चलिए आज शुरू करते हैं हम आज की क्लास। देखिए क्या क्वेश्चन दिया हुआ है, match list one with list two. List one दी हुई है, लिस्ट टू दी हुई है, हम कर रहे हैं मैच द कॉलम, है ना, मैच द कॉलम। यहाँ पे देखिए B C N F, three N F, two N F, four N F दिया हुआ है। इसका मतलब यहाँ पे आपको नॉर्मल फॉर्म दी हुई है और यहाँ पे नॉर्मल फॉर्म की फंक्शनलिटी दी हुई है, आपको इनके साथ मैच करना है। तो नॉर्मल फॉर्म करें उससे पहले आपको क्लियर होना चाहिए आपकी नॉर्मल फॉर्म कौन कौन सी, one N F, two N F, three N F, B C N F. Mostly exam के अंदर बी सी एन एफ तक ही आती है। इसके अलावा भी आपको पता होनी चाहिए four N F, five N F और सिक्स एन एफ, है ना, इनके बारे में हल्का आइडिया होना चाहिए। वन एन एफ के अंदर क्या होगा, आपकी सिर्फ एटॉमिक वैल्यूज होगी। क्या होगी, सिर्फ एटॉमिक वैल्यूज होगी। टू एन एफ के अंदर आपकी पार्शियल डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए। थ्री एन एफ के अंदर ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए। ठीक है, B C N F okay. Four N F के अंदर, फोर एन एफ के अंदर क्या है आपके पास, फोर एन एफ के अंदर आपके पास मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट नहीं होना चाहिए, मल्टी वैल्यू डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए। फाइव एन एफ के अंदर आपके पास क्या, जॉइंट डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए। और सिक्स एन एफ के अंदर आपके क्या है, डोमेन की नॉर्मल फी, इसके अंदर डोमेन की नॉर्मल की, इस तरह की डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो ये सारी सारी नॉर्मल फॉर्म्स है। मेनली आपके एग्जाम ओरिएंटेड जो है, आपके जो बेसिकली पूछी जाती है ये चारों पूछी जाती है ना, इन चारों को आपको ध्यान रखना है। बाकी ये सारी सारी एडवांस है, इसको आपको हल्का सा आइडिया ध्यान रखना है। वैसे इन दो को, इसको आप नहीं ध्यान रखोगे तो भी चलेगा। सिक्स नॉर्मल फॉर्म काफ़ी कॉम्प्लेक्स है, ओके, और इसमें मोस्ट एडिक्वेटली जो नॉर्मल फॉर्म यूज़ की जाती है वो कौन सी की जाती है आपकी थ्री एन एफ, ध्यान रखना थ्री एन एफ। इन सारी नॉर्मल फॉर्म के अंदर सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाता है वो किसको दिया जाता है आपकी थ्री एन एफ को दिया जाता है। चलिए क्वेश्चन के अंदर हम मैच करते हैं, B C N F, three N F, two N F, four N F. B C N F, आप चलो जो आती है वो करते हैं। टू एन एफ देखिए कहाँ पे, यहाँ पे it removes multi value dependency. तो देखिए मल्टी वैल्यू डिपेंडेंसी कौन रिमूव करती है आपकी फोर एन एफ, तो इसको इसके साथ मैच कर देते हैं, ठीक है। It is not always dependency preserving, ये हमेशा डिपेंडेंसी प्रिजर्विंग नहीं रहती है। चलिए मुझे तो पता है, खैर एक बार अपन नेक्स्ट चलते हैं। It removes transitive dependency, transitive dependency कौन रिमूव करती है बताइए आप, three N F. It removes partial partial functional dependency कौन करता है, फोर एन एफ। और आपका क्या हो गया, it is not always dependency preserving, क्या है ये बी सी एन एफ। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वैसे अपने आप के अंदर ध्यान रखना है, एग्जाम के अंदर अलग से ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। ओके, तो ये हो गया हमारा मैच द कॉलम। और अगर आप आंसर लगाओगे तो देखिए ए का आंसर हो गया सेकंड, ए का आंसर हो गया सेकंड, इसका मतलब ये तो कट गया है ना, क्योंकि सेकंड सेकंड सेकंड। बी का आंसर हो गया थर्ड, बी का आंसर हो गया हमारे पास थर्ड, बी का आंसर क्या हो गया हमारे पास थर्ड, ये तो फिर ये कट गया और ये कट गया, तो हमारा आंसर क्या निकल के आ गया सी, इसका करेक्ट आंसर निकल के आ चुका है। ओके, तो इस तरीके से आपको क्वेश्चंस करना है। क्वेश्चन के बारे में आपको थोड़ा डिटेल इन डेप्थ नॉलेज भी होनी चाहिए ताकि आपके क्वेश्चंस गलत ना हो। खैर मैच द कॉलम तो अगर आपको एक दो भी पॉसिबिलिटी मिल रही है, जैसे यहाँ पे बी और सी आराम से आप मैच कर सकते हो, उससे आपका आंसर आराम से निकल सकता है। ओके, चलिए नेक्स्ट हम चलते हैं। सेकेंड वाला क्वेश्चन क्या कह रहे हैं देखिए आप यहाँ पे, सेकेंड वाला क्वेश्चन क्या कह रहा है, what is meant by the following relational algebra statement. ये रिलेशनल एल्जेब्रा स्टेटमेंट दिया हुआ है, इसका मतलब क्या है देखिए यहाँ पे स्टूडेंट क्रॉस कोर्स दिया हुआ है। अब यहाँ पे पूछ रहा है इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है ना, और ये अगर ये जो स्टेटमेंट दिया हुआ है इसका क्या मतलब है। तो अगर आपने DBMS पढ़ रखी है, रिलेशनल एल्जेब्रा पढ़ रखा है, तो आपको बहुत अच्छे से पता है कि इस क्रॉस का मतलब क्या होता है आपके कार्टेशियन प्रोडक्ट। क्या मतलब होता है कार्टेशियन प्रोडक्ट। सर क्या मतलब है थोड़ा आप बता सकते हैं? जी हाँ बता सकता हूँ। मान लीजिए आपका एक रिलेशन दिया हुआ है, स्टूडेंट ही ले लीजिए यहाँ पे, ठीक है, ये स्टूडेंट है और यहाँ पे दिया आपका कोर्स, और यहाँ पे आपको दिया हुआ है, यहाँ पे कॉलम दिया हुआ ए और यहाँ पे बी और यहाँ पे दिया हुआ है बी और यहाँ पे दिया हुआ है सी। ओके, और यहाँ पे वैल्यू दी हुई है इसके अंदर वन टू और यहाँ दी हुई है वन टू थ्री फोर। तो कार्टेशियन प्रोडक्ट के अंदर क्या होता है, चार तीन ही ले लीजिए ताकि ज़्यादा रो नहीं बनेगी।
कार्टेशियन प्रोडक्ट के अंदर क्या होता है, जितनी भी रोज लेफ्ट टेबल के अंदर है और जितनी भी रोज राइट टेबल के, इन सब का क्या होगा, कार्टेशियन प्रोडक्ट होगा। कार्टेशियन प्रोडक्ट मतलब ये मल्टीप्लाई होगी, ये इससे मल्टीप्लाई होगी, फिर ये इससे मल्टीप्लाई होगी, फिर ये इससे मल्टीप्लाई होगी, फिर दो वापस इससे मल्टीप्लाई होगी, फिर ये इससे होगी, ये इससे मल्टीप्लाई होगी। तो अगर आप देखना चाहते हो तो कैसे क्या बनेगा, देखिए यहाँ पे ए बी बी सी में लिख रहा हूँ ना, कॉलम ए और कॉलम हमेशा क्या हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे, ध्यान रखना कॉलम क्या हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे। तो यहाँ पे मैं खाली रख रहा हूँ, यहाँ पे एक्स वाई लिख लूँ ठीक रहेगा आपको, एक्स वाई, और यहाँ पे डब्ल्यू जेड के लिख लेता हूँ, है ना। तो एक्स वन को मल्टीप्लाई करें किसके साथ, वन डब्ल्यू के साथ, एक्स वन वन डब्ल्यू, फिर देखिए X one two Z, X one three K, समझ में आ रही बात, X one one W, X one two Z, X one three K. फिर देखिए वापस वाई जेड क्या हो जाएगा आपके पास, वन डब्ल्यू, फिर वाई जेड टू डब्ल्यू और वाई जेड क्या हो जाएगा, वाई जेड थ्री के। तो एक चीज़ आप बता सकते हैं यहाँ पे रो कितनी है, यहाँ पे सर रो है दो, यहाँ पे रो कितनी है तीन। जब भी हम कार्टेशियन प्रोडक्ट करेंगे तो ये क्या हो जाएगी, हमेशा स्टार मल्टीप्लाई हो जाएगी। तो टू स्टार थ्री क्या होगा, सिक्स। देखिए यहाँ सिक्स रो है क्या, one two three four five six, जी हाँ है। तो यहाँ से एक जनरल चीज़ क्या निकल के आई, ध्यान रखना। मान लीजिए कोई रिलेशन है आर वन और रिलेशन है आर टू, इसकी नंबर ऑफ रोज कितनी है यहाँ पे एम और नंबर ऑफ रोज कितनी है यहाँ पे एन। तो जब भी आप कार्टेशियन प्रोडक्ट करोगे, क्या करोगे, कार्टेशियन प्रोडक्ट, तो फाइनल टेबल के अंदर वैल्यू क्या रहेगी हमेशा, मैं ये बोल रहा हूँ, जब आप करोगे R one cross R two तो फाइनल टेबल के अंदर रो हमेशा रहेगी एम स्टार एन। ये भी इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखना। और क्या सर, और चीज़ ये है कि मान लीजिए इसके कॉलम कितने हैं यहाँ देखिए दो, यहाँ कितने हैं दो, तो फाइनल टेबल जो यहाँ बनी है उसके अंदर कॉलम कितने हैं चार। तो यहाँ मान लीजिए इसके कॉलम है के और इसके कॉलम है एल, तो फाइनल टेबल के अंदर कॉलम की वैल्यूज कितनी होगी, क्या बोल रहा हूँ मैं, फाइनल टेबल के अंदर कॉलम की वैल्यू कितनी होगी, के प्लस एल, दोनों क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे। अभी ये क्वेश्चन, अभी ये क्वेश्चन NET एग्जाम के अंदर आया है, जो अभी ग्यारह मार्च को एग्जाम हुआ ना, उसके अंदर ये क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। तो आपको कंसेप्ट ध्यान रखने पड़ेंगे। वहाँ पे सीधा क्वेश्चन ये आया था, मैं बता दूँ आपको, वहाँ पे आपको टेबल दे रखी थी और उसकी रोज दे रखी थी, तो रोज दे रखी थी आपको जैसे थर्टी और टेन है ना, और कॉलम दे रखे थे थ्री हंड्रेड और ट्वेंटी फाइव।
ठीक है, ये रो दे रखी है, ये कॉलम दे रखा है और ये, अ, टेबल वन दे रखी है आर वन, ये टेबल आर टू दे रखी है। क्वेश्चन समझ में आया? Table R one R two, R one के अंदर रो तीस है, आर वन के अंदर कॉलम तीन सौ है, आर टू के अंदर रो दस है, आर टू के अंदर कॉलम पच्चीस है। ये पूछा गया था कि, अ, इसके अंदर कार्टेशियन प्रोडक्ट के बाद कितने रोज बनेगी और कितने कॉलम बनेंगे। ठीक है, कितनी रो बनेगी और कितने कॉलम बनेंगे। ठीक है ना, इस तरह का क्वेश्चन दिया हुआ था उसके अंदर। तो आप बता सकते हैं क्या होगा इसका आंसर। यहाँ पे थोड़ा सा मुझे लग रहा है, अ, मैं इसको मिस कर रहा हूँ। हम्म, रो शायद ये हो जाएगी और कॉलम ये हो जाएंगे, है ना। हाँ, तो इनको आप इंटरचेंज कर दीजिए, ऐसे रख लीजिए। ये हो गया कॉलम और ये हो गई रो। तो बस इसके अंदर पुट कर दीजिए वैल्यू। देखिए कॉलम कितने बनेंगे, के प्लस एल, तीस प्लस दस, कितना आंसर हो जाएगा चालीस। और रो कितनी बनेगी, तीन सौ इंटू पच्चीस, कितना आंसर हो जाएगा सेवन फाइव डबल जीरो। ये क्वेश्चन का आंसर था। चलिए इसके अंदर आ जाते हैं, इसका आंसर क्या है, student cross course, compute the natural join between the student and course relation, नहीं नेचुरल ज्वाइन नहीं, compute the left outer join नहीं, compute the Cartesian product yes, compute the outer join नहीं। ओके, तो इसका आंसर क्या है आपका, सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा, अ, एडजस्ट कर लीजिएगा आप, है ना। देखिए मैं कम नहीं समझा सकता, अगर मुझे ऐसा लगता है मुझे आता तो मैं थोड़ा डिटेल में ही बताता हूँ, है ना। Less than all comparison operator means, इसका मतलब क्या है, more than the maximum value in the sub query, less than the minimum value in the sub query is equivalent to in none of the option. देखिए क्या कह रहा है, क्वेरीज होती है, सब क्वेरीज होती है। जैसे कोई क्वेरीज लिख रखी है आपने यहाँ पे सेलेक्ट, आपने सैलरी लिखी है, सैलरी फ्रॉम डिपार्टमेंट से कोई सैलरी ली है किसी एम्प्लॉय की, है ना, वेयर मान लीजिए सैलरी इज लेस देन, अब आपने लिखा है एक सैलरी कम होनी चाहिए और आपने लिखा है यहाँ पे वापस सेलेक्ट सैलरी फ्रॉम डिपार्टमेंट। ठीक है, मैं एक जनरल सी क्वेरी ले रहा हूँ, मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। और यहाँ पे आपने जो रिलेशन लिखा रखा है ना, वो लगा रखा है ऑल, क्या लगा रखा है, लेस देन ऑल। इससे क्या निकल के आएगा, यहाँ से तो निकल के आएगा कि डिपार्टमेंट के अंदर जितनी भी सैलरी है, मान लीजिए सैलरी रही है आपकी दस, बीस, तीस और चालीस। क्या निकल के आ गई? दस, बीस, तीस, चालीस, ठीक है। और यहाँ पे ये क्वेरी क्या सेलेक्ट करेगा? अब ये क्वेश्चन बोल रहा है कि ये जो लेस देन ऑल करेगा ना, वो क्या इस दस से कंपेयर करेगा या इस फोर्टी से कंपेयर करेगा? जरा सोच के बताइए आप मेरे को। यहाँ पे जो वैल्यू रहनी चाहिए ना, क्या यहाँ पे एग्जाम्पल ले रहा हूँ फाइव सही है या पंद्रह सही है, आप सोच के बताइए। Five is less than all, क्या जितनी भी वैल्यू उनमें से पाँच छोटा है? यहाँ देखिए तो बड़े से देखिए चालीस से पाँच छोटा है, हाँ, तीस से छोटा है, हाँ, बीस से छोटा है, दस से छोटा है, इसका मतलब ये आपका सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ देखिए पंद्रह क्या सबसे छोटा है, चालीस से छोटा है, ठीक है, तीस से छोटा है, हाँ ठीक है, बीस से छोटा है, हाँ ठीक है, पर क्या दस से छोटा है कि नहीं? इस केस के अंदर ये वैल्यू आपकी क्या हो जाएगी, फॉल्स हो जाएगी। इसका मतलब ये जो कंपैरिजन करेगा इसके अंदर से, वो इसकी सबसे मिनिमम वैल्यू से करेगा। किससे करेगा? सबसे मिनिमम वैल्यू से। ये क्वेश्चन के अंदर दिया हुआ है, less than all comparison operator means more than the maximum value in the sub query. Sub query आपकी, इसको सब क्वेरी बोलते हैं। इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू है उससे ज़्यादा से कंपेयर करेगा, नहीं करेगा। Less than the minimum value in the sub query, देखिए यहाँ पे लेस देन लिखा हुआ है और इसकी मिनिमम वैल्यू क्या है दस, इससे कंपेयर करेगा तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, तो देखिए बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है, लॉजिकल क्वेश्चन है, आपको करना आना चाहिए। थ्योरी कितनी भी पढ़ लो कोई मतलब नहीं है जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे, क्वेश्चंस नहीं करोगे, एग्जाम के अंदर हाथ पांव फूलेंगे और कुछ भी समझ में नहीं आएगा। वो बेसिक कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के अंदर आप देख चुके हो, लेवल है एसएसबी, आपकी जो आर एसएसबी है वो बढ़ाती जा रही है। अभी जो आरपीएससी है वो भी अपना लेवल अप करती जा रही है। और अब आपके जो गुरु गोविंद ट्राइबल यूनिवर्सिटी बांसवाड़ा जो आपके SET EXAM कंडक्ट कराने वाले, ऑब्वियस सी बात है कि लेवल अप ही आएगा ना, तो तैयारी उसी के अकॉर्डिंग आपको करनी पड़ेगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं। देखिए यहाँ पे let R equal to A B C D E having following functional dependencies, which of the following is not a candidate key. इनमें से कौन सी कैंडिडेट की नहीं है। ओके, तो कैंडिडेट की कैसे निकालनी है मैंने बता रखा है आप सभी को, फिर से हम एक बार देख लेते हैं। तो हम right hand side attribute check करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे बी सी है तो बी सी को मार्क कर दो, सी डी से ई, ई को मार्क कर दो, बी से डी, डी को मार्क कर दो, ए आ गया, ए बी आ गया, सारे के सारे एट्रीब्यूट प्रेजेंट है। इसका मतलब हमें हर एक को देखना पड़ेगा। तो ऑप्शन में दे ही रखा है और हमें पूछा कौन सी कैंडिडेट की नहीं है, तो हम क्या करते हैं, इन सब का क्या निकाल देते हैं, क्लोजर निकाल देते हैं। क्या निकाल देते हैं, क्लोजर, ए प्लस। तो देखिए ए से क्या बनेगा, ए, ए से क्या बन रहा है आपके पास बी सी, बी से क्या बन रहा है आपके पास डी, और सी डी देखिए सी डी से क्या बन रहा है ई। सारे एट्रीब्यूट आ गए, इसका मतलब ये आपकी कैंडिडेट की है। बी का क्लोजर निकालिए, बी देखिए बी से क्या बन रहा है आपके पास डी, और क्या बन रहा है कॉम्बिनेशन यहाँ पे, और कुछ भी नहीं बन रहा है, इसका मतलब ये आपकी कैंडिडेट की नहीं है। ठीक है, ई देखिए आप, वैसे आपको क्या निकालना था, कौन सी कैंडिडेट की नहीं है, तो हमारा आंसर आ चुका है बी। फिर भी मैं आपको थोड़ा सा आगे करके बता रहा हूँ। ई से क्या आ जाएगा ई, और ई से क्या हो जाएगा आपके पास ए, ए से क्या हो जाएगा ए से, ए देखिए खुद ही अपने आप में कैंडिडेट की है तो इसको वापस करने की ज़रूरत नहीं है, तो ये आपकी कैंडिडेट की है। बी सी का निकालिए, बी सी, और बी सी से आपके पास क्या आ रहा है, बी से आ गया आपके पास डी, सी डी से आपके पास आ गया ई, और ई से फिर से आ गया ए, तो ये भी कैंडिडेट की है। ओके, तो ये हमारा क्या आंसर हो गया, इसका आंसर क्या है बी, इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, ओके, चलिए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर एक इन्फॉर्मेशन मैं आपको वापस बता देता हूँ। टेस्ट सीरीज आपके लिए अवेलेबल है rajasthan set exam की। ये जो टेस्ट सीरीज है मेरे द्वारा बनाई गई है, है ना, जिसके अंदर सिर्फ पेपर सेकंड है। तो computer4quant ऐप आप डाउनलोड कीजिए, वहाँ पे जाइए और प्रैक्टिस कीजिए। ओके, और एक और टेस्ट सीरीज अवेलेबल है जिसके अंदर paper second, paper, paper first और पेपर सेकंड दोनों दिए हुए हैं, वहाँ पे भी आपको डिटेल के अंदर सॉल्यूशंस अवेलेबल है। Set of key attributes that identify weak entities related to some owner entities is classified as. अब यहाँ वीक एंटिटी की बात कर रहा है, ओनर एंटिटी, स्ट्रक्चरल की, स्ट्रिंग की, पार्शियल की, फोन की। मेरे ख्याल से अच्छे से आता होगा आपको क्या है पार्शियल की, क्या होता है वीक एंटिटी और ओनर एंटिटी। देखिए वीक एंटिटी को हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं डबल रेक्टेंगल से, तो ये आपकी वीक एंटिटी। वीक एंटिटी के अंदर टोटल पार्टिसिपेशन होना जरूरी है, फिर इसके अंदर एक आइडेंटिफाइंग रिलेशनशिप होना जरूरी है, और ये होगी आपकी ओनर एंटिटी। सारी की सारी चीज़ मैंने बता दी है जो क्वेश्चन के अंदर दिया हुआ है। ठीक है, ये बोल रहा है set of key attribute that identify weak entity related to some owner entity, weak entity related to some owner entity, क्या बोलते हैं हमें पार्शियल की। तो पार्शियल की हमारे हमेशा किसके अंदर होगी आपकी वीक एंटिटी के अंदर। जो भी इसके अंदर की होगी वो क्या होगी आपकी पार्शियल की होगी। ठीक है, उसको हम डैश लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं इलिप्स के अंदर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम चलते हैं। ये सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं जो आए हुए हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए seventh, consider binary relationships, possible cardinality ratios are one to one, one to n, many to many, all. तो क्या क्या हो सकता है बाइनरी रिलेशनशिप, वन टू वन भी हो सकता है, वन टू एन भी हो सकता है, एम टू एन भी हो सकता है। तो इसके आंसर क्या हो जाएंगे, सारे के सारे आपके आंसर सही हो जाएंगे।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Instance of relational schema are ABC has distinct values of A including null values, which one of the following is true? अब आपको ये बोल रहा है कि एक इंस्टेंट है रिलेशनल स्कीमा का ABC, कहने का मतलब है कि A, B और C ये आपको कॉलम दिए हुए हैं। Has distinct value of A including null values, यहाँ पे A के अलग अलग वैल्यू है, एक है, दो है, पर इसके साथ नल वैल्यू भी है, नल तीन, नल चार, इस तरीके से है। तो ये पूछ रहा है which one of the following is true, क्या एक कैंडिडेट की बन सकती है या एक कैंडिडेट की नहीं बन सकती है, क्या ए प्राइमरी की हो सकती है या नहीं हो सकती है, या दोनों हो सकती है। तो देखिए आपको पता होना चाहिए, अगर यूनिक वैल्यू है, यूनिक वैल्यू है तो कैंडिडेट की के लिए एलिजिबल है, ठीक है, कैंडिडेट की के लिए एलिजिबल है। पर अगर यूनिक प्लस नॉट नल है, अगर वो यूनिक प्लस नॉट नल है, दोनों अगर प्रॉपर्टी पाई जाती है, उस केस के अंदर वो प्राइमरी की के लिए एलिजिबल है, ध्यान रखना। पर यहाँ पे क्लियर दिया हुआ है कि इसके अंदर नल वैल्यू इंक्लूड है, इसका मतलब ये आपकी सिर्फ अभी क्या बन सकती है, कैंडिडेट की ही बन सकती है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए आपको, कैंडिडेट की क्या होती है, प्राइमरी की क्या होती है। कैंडिडेट की के अंदर नल वैल्यूज अलाउ होती है और प्राइमरी की के अंदर नल वैल्यूज अलाउ नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, consider a relational schema S U V W X Y Z on which the following functional dependencies hold U to V, V W to X, Y to W, X to U, which are the candidates key among the following option. इनमें से हमें बताना है कि कैंडिडेट की कौन सी। ये क्वेश्चन जस्ट अभी किसी एग्जाम के अंदर भी आया हुआ है, सेम ये वाला ही क्वेश्चन, ठीक है। देखिए यहाँ पे तो कैंडिडेट की निकालने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम राइट हैंड साइड चेक करते हैं, ठीक है। तो V है जो है उसको टिक कर दो, हाँ है, V W determine X, X को टिक कर दो, राइट हैंड साइड चेक करना है, ये देखिए W टिक कर दो और U यहाँ मार्क कर दो, W V W X, W V, sorry U V W X है और कौन अवेलेबल नहीं है, वाई जेड नहीं है। तो इससे एक चीज़ तो क्लियर हो गई कि आपकी कैंडिडेट की के अंदर वाई जेड तो होंगे ही होंगे, क्या होंगे, वाई जेड तो अवेलेबल होंगे ही होंगे। तो हम ऑप्शन में चलते हैं, अगर कोई कैंडिडेट की है उसका मतलब वाई जेड तो होना ही चाहिए, इसके साथ कोई और एट्रीब्यूट हो सकता है, ठीक है। मैं इसे ए ए वन से डिस्ट्रीब्यूट मार्क कर रहा हूँ, तो यहाँ देखिए क्या है, वाई जेड दोनों अवेलेबल नहीं है, तो ये हमारा आंसर नहीं हो सकता। वाई जेड अवेलेबल है क्या दोनों के अंदर, नहीं हो सकता। वाई जेड है, हाँ है, वाई जेड है, हाँ, पर यहाँ देखो जेड तो है पर वाई नहीं है, तो ये भी ऑप्शन नहीं हो सकता।
वाई जेड है, वाई जेड है, वाई जेड है, ये इसका हमारा आंसर है। तो देखिए अगर आपके कंसेप्ट क्लियर है तो आपको मतलब सोल्व करने की ज़रूरत नहीं है कि भाई कैंडिडेट की निकालना करना, आपको ये कंसेप्ट पता होना चाहिए कि कैंडिडेट की के लिए सारे के सारे एट्रीब्यूट होना ज़रूरी है। तो हम अभी सिर्फ चार एट्रीब्यूट डिटरमाइन कर पा रहे हैं, वाई जेड हम डिटरमाइन नहीं कर पा रहे। इसका मतलब ये कहीं ना कहीं हमारे लेफ्ट हैंड साइड के अंदर रहेगा ही रहेगा, ठीक है। इसलिए इसका आंसर क्या आपके डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, match list one with list two. Okay देखिए यहाँ पे key attribute, weak entity, total participation entity relation और मल्टी वैल्यू एट्रीब्यूट। तो मेरे ख्याल से ये अभी तक हो गया होगा आपके, मुझे नहीं लगता इसके अंदर आपको टाइम लगेगा। तो ये सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं। की एट्रीब्यूट टाइप कौन सा हो जाएगा इसका आंसर बी। वीक एंटिटी किससे रिप्रेजेंट करते हैं, डबल लाइन रेक्टेंगल से। ये total participation of entity in relationship, total participation क्या बता रही है यहाँ, और मल्टी वैल्यूड एट्रीब्यूट कौन सा हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा इसका आंसर। तो देखिए ए का सेकंड, ए का सेकंड, तो ये गया और ये गया, क्योंकि सेकंड यहाँ और यहाँ है, ठीक है। और बी का क्या आ जाएगा फर्स्ट, बी का आ जाएगा फर्स्ट, बी का, हाँ, बी का फोर्थ है और यहाँ पे बी का फर्स्ट है, तो ये कट हो गया सी। इसका आंसर क्या आ गया सी, इसका करेक्ट आंसर आ चुका है। ओके, तो उम्मीद है आपको ये जो क्वेश्चंस कराए उससे काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिलने वाला है। प्लीज़ आपके दोस्तों के साथ इस video को ज़रूर शेयर कीजिए, इस video को आप लाइक कीजिए, जो भी प्रॉब्लम हो उसको आप कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, है ना। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट video के अंदर। Okay, thank you.